बच्चों में सबसे कम उम्र में इस्लाम कबूल करने वाले हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो है और इस्लाम कबूल करने से पहले हज़रत अली ने कभी बुत परस्ती नहीं की, क्योंकि आप बचपन से ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत और परवरिश में थे। दोस्तों, जब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की पैदाइश का वक्त करीब आया तो तारीख में है कि ग्यारह रजब के दिन हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो की वालिदा बीबी फातिमा बिनते असद काबा शरीफ के पास गई और काबा के दीवार पर अपना हाथ रखकर कहने लगी, ए अल्लाह, अपने वली को नाजिल फरमा। जैसे ही उन्होंने ये जुमला कहा, खान ए काबा की दीवार हिलने लगी और उसके अंदर एक दरार आ गई और हज़रत अली की वालिदा काबा शरीफ के अंदर दाखिल हो गई। ये मंजर अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलिब दूर से खड़े होकर देख रहे थे। जैसे ही आपने ये देखा कि काबा की दीवार फट गई और बीबी फातिमा बिनते असद उसके अंदर चली गई हैं, तो उन्होंने आवाज लगाकर लोगों से कहना शुरू कर दिया कि अबू तालिब की ज़ौजा खान ए काबा के अंदर चली गई, जिनके पेट में बच्चा भी है। सब लोग आओ और खान ए काबा का दरवाज़ा खोलकर उनको बाहर निकालते हैं। उसके बाद ये बात पूरे मक्का में फैल गई और लोग दूर दूर से आकर खान ए काबा के पास जमा होने लगे। दोस्तों, उसके बाद लोग खान ए काबा के दरवाजे को खोलने की कोशिश करने लगे, लेकिन किसी से भी अल्लाह के घर का दरवाज़ा नहीं खुला। पूरे अरब में दो लोग मुतमईन थे। दो लोगों की बातों को ज्यादा माना जाता है, पहले अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे अब्दुल मुत्तलिब। तारीख में लिखा है कि अरब की सरजमीन पर इससे पहले कभी इतना बड़ा मजमा जमा नहीं हुआ जितना उस वक्त हुआ था। उस वक्त तेरह रजब और जुमे का दिन था। लोग बाहर खड़े खान ए काबा को देख रहे थे कि इतने में काबा शरीफ की दीवार हिलने लगी। लोग ये नज़ारा देखकर हैरान हो गए। उसके बाद हज़रत अबू तालिब फरमाने लगे, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अंदर जाएं और देखें कि ये सब क्या हो रहा है। उसके बाद अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा शरीफ के अंदर गए तो आपने देखा कि बीबी फातिमा बिनते असद की गोद में एक बहुत ही खूबसूरत बच्चा है, लेकिन आपने देखा कि फातिमा बिनते असद बहुत परेशान नजर आ रही है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आप इतनी परेशान क्यों हो? तो बीबी फातिमा बिनते असद कहने लगी, या मोहम्मद, जब से ये बच्चा पैदा हुआ है तब से इसने न तो आंखें खोली है और न तो रोया है। दोस्तों, उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराते हुए बच्चे को अपनी गोद में उठाया तो उस बच्चे ने भी मुस्कुराते हुए अपनी आंखें खोल दी। सुभान अल्लाह।
दोस्तों, हज़रत अली की अभी तो सिर्फ पैदाइश हुई और इस बात से पता ये चलता है कि हज़रत अली दुनिया में आते ही आपने सबसे पहले दोनों जहान के मालिकों मुख्तार हम सब के आका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना पसंद Kiya. सुभान अल्लाह। उसके बाद अल्लाह के नबी ने अपनी जुबान मुबारक बच्चे के सामने निकाली तो बच्चे ने जुबान को चूसना शुरू कर दिया। ये देखकर बीबी फातिमा बिनते असद बहुत खुश हुई और मुस्कुराने लगी। उसके बाद अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे को गोद में लेकर खान ए काबा से बाहर निकले तो अरब के लोग उस बच्चे के नूर को देखकर खान ए काबा के पास जमा होने लगे और लोग आपस में एक दूसरे से कहने लगे, इस नूरानी बच्चे का नाम क्या रखा जाए। उसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए लोगो, ऐसा बच्चा इससे पहले कभी पैदा नहीं हुआ। इस बच्चे की विलादत अफजल और आला है, इसलिए अल्लाह की मर्जी यही है कि इसका नाम अली रखा जाए। इसका मतलब वो बुलंदी जिस बुलंदी पर आज तक कोई नहीं पहुंच पाया है। बस इतना सुनना था कि लोगों में या अली या अली की सदाएं गूंजने लगी। उसके बाद अबू तालिब हज़रत अली को अपनी गोद में लेकर घर की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में उन्हें एक मुनाफिक शख्स मिला। वो कहने लगा, ए अबू तालिब, वो रस्म नहीं करोगे जो हर बच्चे के साथ की जाती है। दोस्तों, आपको बता दूं कि उस वक्त मक्का में एक जाहिलाना रिवाज था कि पैदा होने वाले बच्चे पर सांप छोड़ा जाता था। अगर सांप बच्चे को मार देता तो वो लोग कहते थे कि ये बच्चा अपने बाप की औलाद नहीं था, लेकिन अगर वो सांप बच्चे को नहीं काटता तो वो कहते ये बच्चा अपने बाप की ही औलाद है। उसके बाद अबू तालिब ने बच्चे की तरफ देखा। उसके बाद हज़रत अली को एक तरफ रख कर कहने लगे, लाओ उस सांप को जिस पर तुम फख्र करते हो। उसके बाद उस सांप को लाया गया और हज़रत अली पर छोड़ दिया गया। जैसे ही वो सांप हज़रत अली के करीब आया तो हज़रत अली ने अपने नन्हे हाथों से उस सांप को पकड़कर दो टुकड़े कर दिए और उसे दूर फेंक दिया। ये देखकर वहां मौजूद सभी लोग हैरान हो गए और कहने लगे, इस बच्चे में जरूर कोई बात है, वरना ये करना नामुमकिन है। और सब के सब कहने लगे, ये तो कमाल कर दिया, इस छोटे से बच्चे ने तो सांप के दो टुकड़े कर दिए। ये आवाज सुनकर हजरत अली की वालिदा बीबी फातिमा बिनते असद कहने लगी, ये मेरा बच्चा हैदर है जिसने सांप के दो टुकड़े कर दिए।
तो दोस्तों, ये है हज़रत अली की शान, जिन्होंने पैदा होते ही बड़े बड़े करामात दिखाए, जिनकी पैदाइश तो Allah के घर में हुई और आपकी वफात भी Allah के घर में हुई। Allah के घर में ही आपको शहीद Kiya गया था। अल्लाहु अकबर। दोस्तों, कितना अजीम और बुलंद मकाम है सैयदना हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का। हज़रत अली वो हैं जो Allah के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के शौहर और हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के वालिद हैं, और जिनके बारे में खुद Allah के नबी ने इरशाद फरमाया है कि जिसके दिल में अली की मोहब्बत नहीं होगी वो शख्स कभी जन्नत में नहीं जाएगा।
वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर लें और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। आपकी कोई राय हो तो हमसे ज़रूर शेयर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। अपना कीमती वक्त देने के लिए शुक्रिया। खुदा हाफिज।
या ख्वाजा, या ख्वाजा।